E naught values of some redox complex are given below. On the basis of these values, choose the correct options. Now मैंने आपको बताया था, अगेन गाइज आपको बता दूँ, जब इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज में वैसे भी जब ये ई नोट की वैल्यू होती है, रिडक्शन पोटेंशियल की वैल्यूज होती है, ठीक है, कि कौन कितनी आसानी से रिडक्शन हो जाएगा। सो, नीचे से इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज में ये जीरो है सपोज हाइड्रोजन का, है ना, समझ ना, सपोज ये है, तो जब नीचे से मैं ऊपर जाता हूँ तो ये बेसिकली क्या होता है, रिडक्शन हो रहा होता है, या ये नीचे से ऊपर क्या कहता हूँ, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की कैपेसिटी इंक्रीज हो रही होती है, एंड वाइस वर्सा, ऊपर नीचे से ऊपर जाओगे, ऊपर से नीचे जाओगे तो ऑक्सीडाइजेशन की वैल्यू बढ़ रही होगी अच्छी तरीके से, या रिड्यूसिंग एजेंट की जो बिहेवियर है या कैपेसिटी है उस एंटिटी की वो इंप्रूव हो रही है। आपको मैंने ये भी बताया था कि जैसे अब ऑर्डर इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज में अगर ऊपर से नीचे तक ऑर्डर में लिखता हूँ, है ना, चाहे जीरो कहीं भी हो, एच टू लेट जस्ट सपोज यहाँ पे, कुछ फर्क नहीं पड़ता उससे, ठीक है। जब मैं इनको रिडक्शन पोटेंशियल के उसमें अरेंज करूँगा, ठीक है, तो इसका मतलब सपोज ये अरेंज हो गया, तो ऊपर वाला अगर ये सपोज मैं ये कह रहा हूँ कि ये ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, है ना, यानी ए विल ऑक्सीडाइज बी या बी विल रिड्यूस ए, राइट, समझना आपको। तो मैं ये कहूँगा ए बी को ऑक्सीडाइज कर सकता है, ए सी को ऑक्सीडाइज कर सकता है, ए डी को कर सकता है, ए एफ को कर सकता है, सिमिलरली बी सी को कर सकता है, सी डी को कर सकता है, बट बी ए को नहीं कर सकता, या सी बी को नहीं कर सकता, या सी ए को नहीं कर सकता ऑक्सीडाइज, बी ए को रिड्यूस कर सकता है, समझ रहे हो। तो इस तरह से चीजें होती हैं। ओके, सो नीचे से ऊपर से नीचे जा रहे हो तो रिड्यूसिंग एजेंट की कैपेसिटी बढ़ रही है, यानी एफ डी को रिड्यूस कर सकता है, एफ सी को कर सकता है, लेकिन डी एफ को रिड्यूस नहीं कर सकता, because F is good more अच्छा रिड्यूसिंग एजेंट है देन डी। तो जब एफ और डी की रिएक्शन होगी तो एफ इसको ही रिड्यूस कर देगा बजाय डी एफ को करे। Okay, D is a good oxidising agent than F but a bad reducing agent than F. अब, अब इस क्वेश्चन में अगेन ये सेम लॉजिक अगर लगाओगे आप तो ऑर्डर से कर देते हैं अरेंज। तो पहला है B R two B R negative यानी plus one point nine zero, A G plus A G यानी plus zero point eight zero, I two I negative plus point five zero, C U two plus C U plus point three four. ये है। एक चीज आपको मैंने और बताई थी, जब आपको कोई ऐसी एंटिटी लिखी जाती है तो इसमें क्या है, ये एंटिटी हो रही होती है जो रिडक्शन हो रहा है जिसका, या जो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की तरह बिहेव कर रही है। तो जब मैं आपको पूछूँगा इस एंटिटी में कौन किसको, अ, किसका रिडक्शन हो रहा है, तो एजी प्लस का रिडक्शन हो रहा है, एजी प्लस ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की तरह बिहेव करेगी। ओके, तो आप इस चीज का ध्यान रखना हमेशा, यहाँ से यहाँ जब जाता है तो ये रिडक्शन हो रहा है। सो ऑर्डर अरेंज कर लिया। अब ये क्या है, नीचे से ऊपर क्यों मैं कर दिया, यहाँ से ऊपर ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की कैपेसिटी है वो बढ़ रही है, ठीक है। यहाँ नीचे से ऊपर से नीचे आने में रिड्यूसिंग एजेंट की वैल्यू बढ़ रही है, है ना। C U will reduce B R negative. अब देखिए सी यू को क्या कह रहा है कि मुझे इसको किसी को रिड्यूस करना है, यानी ये खुद ऑक्सीडाइज होना चाह रहा है, यानी सी यू जब ऑक्सीडाइज होगा, समझ रहे हो, तो सी यू टू प्लस में होगा, यानी सी यू क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन देगा ऑब्वियसली, तो तभी तो रिड्यूस करेगा, या रिड्यूसिंग एजेंट की कैपेसिटी बढ़ रही है। तो C U will reduce B R negative लिखा है, या क्या एक सही है? अगर मैं सी यू को कह रहा हूं कि ये रिड्यूस करेगा, यानी खुद क्या कर रहा है ये रिड्यूसिंग एजेंट, इसका मतलब ये खुद इसका ऑक्सीडाइज ऑक्सीडेशन हो रहा है, यानी ये इलेक्ट्रॉन देगा। Suppose C U two plus करके दो इलेक्ट्रॉन निकाला, तो दो इलेक्ट्रॉन बी आर टू लेगा या बी आर नेगेटिव लेगा? भाई बी आर ही लेगा ना, क्योंकि बी आर की इधर जीरो है, बी आर इधर माइनस वन है मैक्सिमम, इसके बाहर नहीं जाने वाला। तो बी आर नेगेटिव रिड्यूस और कहाँ हो गया, माइनस टू में जाएगा ये, नहीं ना, जीरो को ही तो करेगा ना इसको। मैंने क्या कहा था, इसमें ये ही हमेशा रिडक्शन होगा इसका, इधर इनका ऑक्सीडेशन हो सकता है, इनका इधर रिडक्शन हो सकता है। तो ये बी आर नेगेटिव की वजह से गलत हो गया, बी आर होता तो सही था। C U will reduce A G, C U will reduce A G, again same वही कंसेप्ट ऊपर वाला, इसमें ए जी प्लस और ए जी का कॉम्बिनेशन दिया हुआ है, तो ए जी प्लस ही तो इलेक्ट्रॉन लेगा ना इसमें, ए जी क्यों लेगा इलेक्ट्रॉन भाई, ये अगर ये लिखा है, अब आप यूं कह दो कि सर ए जी, मैं लेट जस्ट सपोज कोई एसिडिटी हाइपोथेटिकल मान लूं माइनस वन होगी नहीं, मैं पहले बता रहा हूं आपको, लेकिन भैया पोटेंशियल का ऑर्डर तो इसी नहीं दो कॉम्बिनेशन का दिया हुआ है ना, तो इसको कुछ मैं क्यों मानूं, ए जी माइनस माइनस वन नहीं होगा, लेकिन मैं आपको जस्ट एग्जाम्पल कभी गाइस कमेंट में बहुत बच्चे बोलने लग जाते हैं, ठीक है, ये भी गलत हो गया। C U will reduce I negative, same concept भैया, आई नेगेटिव नहीं, आई तो इलेक्ट्रॉन लेगा ना, रिडक्शन इसका होगा, तो ये भी गलत। C U will reduce B R two, yes, जो मैंने आपको बोला था ये वाला concept. Okay, so this is your correct answer. I hope guys आपको ये बेसिक चीजें जो हैं समझ में आ रही होंगी।